Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शिक्षक पात्रता परीक्षा, राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2024 new notification release हुई है, तो जो भी इंटरेस्टेड एलिजिबल कैंडिडेट होंगे STET की परीक्षा में शामिल हो जाएँ, क्योंकि यहाँ से जो है ना वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा आती हैं हर साल, systematically timely number of vacancies भी अच्छी रहती हैं और वैकेंसीज आती ही आती हैं। तो इस स्टेट से जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो टेट एग्जामिनेशन में अपियर हो जाए और यहाँ से आने वाली जो भर्तियाँ हैं उनका बेनिफिट आपको मिलेगा अगर टेट एग्जाम आपने क्वालिफाई करके रख लिया तो। बाकी डिटेल्स जैसे कहाँ से ये नोटिस रिलीज हुई है और जैसे CTET paper one paper two है, वैसे यहाँ पे भी STET paper one paper two है जो कि प्राइमरी सेक्शन के लिए एंड अपर प्राइमरी सेक्शन के लिए रहेगा। बाकी फीस की डिटेल्स और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एग्जामिनेशन का पैटर्न, कहाँ से आए TET NOTIFICATION, ये सारी डिटेल आगे आपको वीडियो में देखने को मिल जाएँगे। तो जो NOTIFICATION आई हुई है वो है तेलंगाना से, Telangana state department of school education teacher eligibility test 2024 information bulletin. Information bulletin ज़्यादा बड़ी नहीं है, 15 पेजेस की है, बहुत सिस्टमेटिकली सारी चीज़ें दी गई हैं। इसके पहले मैं आपको ये बता दूँ कि तेलंगाना सेट की अगर बात करते हैं तो अभी जो है ना स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट तेलंगाना अभी भी 11,062 वैकेंसीज आई हुई हैं जो कि स्कूल टीचर के लिए है और वेरियस पोस्ट के लिए। स्कूल में ही अलग-अलग जो, अ, सेक्शन होते हैं, प्राइमरी, अपर प्राइमरी, टीजीटी वगैरह, उनके लिए। तो अभी भी 11,000 वैकेंसीज आई हुई जिनकी कि मार्च में ऑनलाइन एप्लीकेशन हुई है। तो यहाँ से तेलंगाना से जो है ना काफ़ी वैकेंसीज आती रहती है, हर साल आती रहती है। बिहार के बाद अगर बात करें, और बिहार में तो अभी आने लग गए ना, तेलंगाना में हमेशा जो है ना वैकेंसीज आती रहती हैं, हर साल आती हैं। तो यहाँ का अगर आप टेट पास करके रख लेते हैं तो अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में रहेगी। बाकी डिटेल आगे वीडियो में चेक करेंगे। आप भाषाएँ भी चेक कर सकते हैं, मैं वीडियो में बता दूँ कि कौन-कौन सी भाषा में, कौन-कौन से लैंग्वेज में एग्जाम होंगे, सो that जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है। The candidate after satisfying himself or herself about the eligibility criteria for TS TET, TS TET means Telangana State TET, shall pay a fee of rupees 1000, एक हज़ार रुपये फीस है अगर सिंगल पेपर अपीयर हो रहे हैं, पेपर 1 या पेपर 2, और अगर पेपर 1 एंड 2 दोनों अपीयर होना है तो 2000, मतलब each paper 1000 rupees application fees है। और इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है 27 मार्च से शुरू, मतलब आज से ही शुरू है, बिल्कुल लेटेस्ट NOTIFICATION है, नई NOTIFICATION है। 27 मार्च को वीडियो बन रही है, 27 मार्च को ही NOTIFICATION रिलीज हुई है। और ऑनलाइन एप्लीकेशन जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हो टेंथ अप्रैल तक ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकेंगे। इसके एग्जाम के डेट भी दे दिए गए हैं, जो कंफर्टेबल रहेंगे कि ये एग्जाम इस डेट पे दे सकते हैं वही आप फॉर्म फिल करें। ट्वेंटी मई से लेके सिक्स, सॉरी, थर्ड जून, 20 मई से लेके 3 जून तक एग्जाम ऑनलाइन रहेंगे, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहेंगे।
कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा 20 मई से लेकर 3 जून तक। इसके बाद जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो चेक कर लेंगे। इसमें जैसे रहता है ना दो आ, पेपर वन और पेपर टू, वैसे यहाँ पे भी पेपर वन पेपर टू है। डेट डेट ऑफ एग्जामिनेशन में शिफ्ट वगैरह भी दिया हुआ है। मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जाम होंगे टू एंड हाफ आवर्स का, एंड फिर आफ्टरनून शिफ्ट में एग्जाम होंगे टू एंड हाफ आवर्स का। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होंगे। क्या क्या पूछा जाएगा वो देख लेंगे। हर दिन मतलब दो सेशन रहेगा, मॉर्निंग सेशन एंड इवनिंग से आफ्टरनून सेशन, जिसमें भी आपका स्लॉट आएगा एडमिट कार्ड में, तो ये टाइमिंग दिया हुआ है। पेपर वाइज डिटेल स्केड्यूल जो है ना बाद में जारी करेंगे। अब इसमें पेपर वन और पेपर टू के बारे में बात कर लेते हैं। Minimum qualification for T S TET paper one, one to five standard को पढ़ाने के लिए, प्राइमरी सेक्शन को पढ़ाने के लिए जो टेट देना चाहते हैं, सीनियर सेकेंडरी या इंटरमीडिएट या जूनियर कॉलेज ट्वेल्थ जो भी आप बुलाते हैं, फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में पास होना चाहिए। Any any stream, arts, science, commerce. S C S T, backward class and P W D candidate के लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स भी चलेगा। एंड टू इयर्स वाला डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं, या फोर इयर्स वाला बी एल एड है तो भी आप एलिजिबल होते हैं। टू इयर्स वाला diploma in education special education है वो भी यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। अगर दूसरे केस में इन्होंने दिया हुआ है कि senior secondary, intermediate, junior college, twelfth जो भी आप बुलाते हैं, फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ ही है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। And pass in two year diploma in elementary education, four year B L Ed या two year diploma in special education in case of the candidates who have passed और admitted to D L Ed और D Ed course prior to issue of these guidelines. तो 23 दिसंबर 2015 के पहले अगर पास हो गए ना तो 45% मार्क्स के साथ भी कर सकते हैं अप्लाई डी एड डी एल एड। अच्छा, यहाँ डी एल एड लिखते हैं, डी एड भी अलाउड रहते हैं मोस्टली, तो वो देख लेना है क्योंकि इक्विवेलेंट ही रहता है ना। Minimum qualification for paper two, जो पेपर टू में अपियर होना चाहते हैं सिक्स टू एट स्टैंडर्ड के लिए, उनके लिए बी ए, बी एस सी या बी कॉम फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में। अगर S C S T backward class P W D candidate है तो फोर्टी फाइव परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में, और बी एड होना चाहिए या फिर बी एड स्पेशल एजुकेशन होना चाहिए। और इसी तरीके से बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो इंटीग्रेटेड फोर इयर्स वाला B Ed B S C Ed है वो भी एलिजिबल होंगे। इसके बाद लैंग्वेज वाला कुछ लैंग्वेज पंडित ट्रेनिंग किया हुआ है वो भी एलिजिबल होंगे। B Ed with language concern as one of the methodologies in respect of language teachers, तो वो भी एलिजिबल होंगे।
तो काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हैं। बीएड स्पेशल एजुकेशन वाले भी अप्लाई एलिजिबल हो जाते हैं यहाँ पे। अब इसमें एग्जामिनेशन जो है ना, एग्जामिनेशन का तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। टू एंड हाफ आवर्स मिलेगा, ढाई घंटे का टाइम मिलेगा, हर क्वेश्चन वन मार्क का रहेगा और नो नेगेटिव मार्किंग, जितना चाहिए आप उतना गेस कर सकते हैं, मतलब तुक्के लगा सकते हैं, नो नेगेटिव मार्किंग, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। अब जो दूसरे स्टेट के कैंडिडेट हैं वो भी करना चाहते हैं अप्लाई तो करें, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहने वाली है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप पेपर का पैटर्न देखेंगे तो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी से क्वेश्चंस हैं जो कि आप सीटेट के लिए भी पढ़ते हैं या किसी भी टेट के लिए पढ़ते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज वन में ऑप्शन दिया हुआ है थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स का। लैंग्वेज वन में बहुत सारे ऑप्शन है जिसमें हिंदी भी है, तो हिंदी बेल्ट से हैं वो भी करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से वैकेंसीज तो आती हैं। लैंग्वेज टू में इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, एनवायरमेंटल साइंस है, एनवायरमेंटल स्टडीज़ है। अब लैंग्वेज में देखें कितने लैंग्वेज में एक लैंग्वेज आपको चूज करना होगा। लैंग्वेज टू में तो इंग्लिश फिक्स है तो इंग्लिश लेना ही होगा। लैंग्वेज वन में तेलुगु ले सकते हैं, उर्दू भी ले सकते हैं, हिंदी वाले, हिंदी बेल्ट वाले हिंदी भी ले सकते हैं, बंगाली ले सकते हैं, कन्नड़ा, मराठी, ये मराठी नहीं मराठी है, तमिल, गुजराती, तो कोई भी जो है ना लैंग्वेज आप चूज कर सकते हैं पेपर। अच्छा, अब जो एग्जामिनेशन रहेगा, क्वेश्चंस किस में रहेंगे, क्वेश्चंस जिस जो पूछे जाएंगे वो कौन से लैंग्वेज में रहेंगे उसके लिए भी बताया गया है। पेपर टू पहले देख लेते हैं। पेपर टू में क्या रहेगा, child development and pedagogy, language one, language two ऐसे ही रहेगा। मैथ्स एंड साइंस रहेगा, मैथ्स एंड साइंस टीचर के लिए, सोशल साइंस टीचर के लिए सोशल स्टडीज से क्वेश्चंस रहेंगे, और जो भी रहेगा उससे आपका जो सब्जेक्ट है जिससे आप अप्लाई करें उससे क्वेश्चंस रहेंगे, सिक्सटी क्वेश्चंस, सिक्सटी मार्क्स के। अब लैंग्वेज कौन सा पूछा जाएगा, The following languages are offered under first language in secondary school under state syllabus: Telugu, Urdu, Hindi, Kannada, Marathi, Tamil and Sanskrit. यहाँ पे संस्कृत का भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसमें से कोई भी एक आप पेपर टू के लिए लैंग्वेज वन में चूज कर सकते हैं। चलिए अब दूसरी और चीजें देख लेते हैं। The language two shall be English for all candidate. जो लैंग्वेज टू है, पेपर वन हो या पेपर टू, लैंग्वेज टू जो है वो इंग्लिश रहेगा, हमेशा फिक्स रहेगा। और इसमें कुछ और भी डिस्क्राइब किया वो आप देख लें। मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर मैं बहुत देर से बताना चाह रही हूँ, लेकिन उस पॉइंट पे अभी आए कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे। पहले तो इंग्लिश में पूछे जाएंगे, followed by the language one chosen by the candidate. Suppose आपने मराठी चूज किया है तो आपको मराठी में भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। जो अब इंग्लिश का क्वेश्चन है वो तो इंग्लिश में रहेगा प्योर, और बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो इंग्लिश में भी रहेंगे। और जैसे हमारे हिंदी बेल्ट में कैसे रहता है कि इंग्लिश और हिंदी बाइलिंगुअल रहता है, इंग्लिश और हिंदी में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पर आपको और ज़्यादा ऑप्शंस मिल रहे हैं। अगर आपने मराठी चूज़ किया तो मराठी में क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे। अगर आपने संस्कृत चूज़ किया, अगर आपने आ, हिंदी चूज़ किया तो हिंदी में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तेलुगु चूज़ किया, तमिल चूज़ किया, उर्दू चूज़ किया, तो जो भी आपने लैंग्वेज चूज़ किया उसमें आपको क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और आंसर भी मिलेंगे। For the candidates choosing Sanskrit the question shall be in Telugu followed by Sanskrit. तो ये एक देख लेना है, संस्कृत के लिए थोड़ा सा अलग है। तो ये हो गया। उसके बाद पासिंग मार्क्स क्या है, वैसे ही जैसे सीटेट में सिक्सटी परसेंट एंड अबव है जनरल के लिए, बैकवर्ड क्लास के लिए fifty percent and above passing marks रहेगा, S C S T and P W D candidates के लिए forty percent and above passing marks रहने वाला है। तो ये है। बाकी मैंने काफ़ी एग्जामिनेशन तो ऑफ कोर्स जो है ना तेलंगाना जाना होगा, तेलंगाना जाना होगा जिन कैंडिडेट को इंटरेस्ट है। Hall ticket examination fee each paper one thousand rupees है। बाकी डिटेल्स के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर एग्जाम की डेट, ऑनलाइन एप्लीकेशन सब कुछ दिया हुआ, fee payment, application status, information bulletin, syllabus जो देखना चाहते हैं सिलेबस भी दिया हुआ है। तो इसके लिए मेन वेबसाइट पे चले आना है। सबसे पहले commissioner and director of school education government of Telangana, इसकी वेबसाइट को एक बार वेरीफाई कर लें क्योंकि विकिपीडिया पे नहीं मिला था, मैंने डायरेक्ट गूगल से लिया और यहाँ पर मैंने गूगल से लिया, इसलिए एक बार प्लीज़ आप भी वेरीफाई कर लें। Click here for T S TET 2024 पे क्लिक करेंगे तो एक अलग से वेब पेज ओपन होगा जिसमें कि सारी इन्फॉर्मेशन इससे रिलेटेड ही है। Fee payment, application status, syllabus, notification, contacts, login और बाकी सारी डिटेल्स। तो आप चेक कर लें तेलंगाना से, Telangana state teacher eligibility test T S TET 2024 के नाम से गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना कंडक्ट करा रही है। ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक के लिए वीडियो, यही वीडियो जो आप देख रहे हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक कर लें, लिंक आपको मिल जाएगी।